तो आज फिर एक बार आ गया हूं आप सभी की प्रॉब्लम्स का सॉल्यूशन लेके और आप सभी के प्रीशियस टाइम को सेव करने के लिए। आज का जो टॉपिक लेके आया हूं उसका नाम है add Calendly invitees to Sendinblue as a subscriber automatically. सिखाऊंगा कि कैसे आप आपके Calendly के Invitees को automatically as a subscriber add कर सकते हैं, क्रिएट कर सकते हैं अपने Sendinblue के अकाउंट में। जी हाँ, ऐसा हो सकता है एक automation की हेल्प से, जिसको हमें सेट करना होगा Calendly और Sendinblue के बीच में। तो क्या होगा कि जैसे ही Calendly में कोई भी इनवाइटी क्रिएट होगा तो ऑटोमेटिकली वो invitee as a subscriber create हो जाएगा आपके Sendinblue के अकाउंट में। और बेस्ट पार्ट तो ये है कि आपको इस automation को करने के लिए किसी भी तरह की कोडिंग स्किल्स या फिर प्रोग्रामिंग नॉलेज का आना जरूरी नहीं है। सिर्फ हेल्प लगेगी तो एक सॉफ्टवेयर की जिसका नाम है Pabbly Connect, जो कनेक्ट कर देगा इन दोनों एप्लीकेशंस को। और इन दोनों के बीच में आपको पता ही है कि कोई कनेक्शन नहीं है। That is why हम हेल्प ले रहे हैं Pabbly Connect की। ऊपर से फ्री एप्लीकेशन कह सकते हैं क्योंकि 100 टास्क फ्री देता है Pabbly Connect हमें, और फ्री में अकाउंट भी बना सकते हैं। तो फिर देर किस बात की है, आइए मैं आप लोगों को सिखाता हूं कि कैसे आप भी इस automation को सेट कर सकते हैं और मेरी तरह आप भी अपना टाइम और पैसे दोनों बचा सकते हैं अभी अपनी स्क्रीन पर।
ओके, सबसे पहले हम अपने ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com press enter. ये है ऑफिशियल वेबसाइट, क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट एकदम फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना अकाउंट बना चुका हूँ, that's why मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करेंगे एक्सेस now पर। एक्सेस now पे क्लिक करने के बाद ओपन हो जाएगा Pabbly Connect का dashboard. Okay, right hand side पे क्रिएट वर्कफ्लो का ऑप्शन है, क्लिक करके अभी मैं अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे दूंगा। मैं नाम दे देता हूँ Calendly to Sendinblue. Okay, मैंने नाम दे दिया Calendly to Sendinblue। अगर आप कुछ और नाम देना चाहते हैं तो आप वो नाम भी दे सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट बात, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की, दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं integration में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन का मतलब do this, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है हमारा, हम चाहते हैं कि हमारे Calendly में जब भी कोई न्यू इनवाइटी क्रिएट हो तो ऑटोमेटिकली वो एज अ कॉन्टैक्ट क्रिएट हो जाए हमारे Sendinblue में। तो ऐसा करने के लिए हम क्या करेंगे, फर्स्ट एप्लीकेशन में सबसे पहले हम चूज़ कर लेंगे Calendly को, सर्च किया और चूज़ कर लिया Calendly को, ठीक है। Then trigger event में हम चूज़ करेंगे इनवाइटी क्रिएटेड को, उसके बाद क्लिक करेंगे कनेक्ट पे कनेक्शन के लिए। Then उसके बाद ऐड न्यू कनेक्शन पे, एक न्यू कनेक्शन के लिए चाहिए रहेगी एपीआई की। एपीआई की के लिए चलना होगा अपने Calendly के अकाउंट पे। तो ये मेरा Calendly का अकाउंट, क्लिक करूँगा इंटीग्रेशंस पे। <clears throat> Then integrations पे क्लिक करने के बाद एक न्यू पेज ओपन होगा। ओके, लोड हो रहा है, थोड़ा सा नेट मेरा स्लो है, दैट्स वाई थोड़ा सा लेट ओपन हो रहा है ये, है ना। रात में नेट का इशू रहता ही है, ठीक है। नीचे स्क्रॉल करूँगा और यहाँ पे मैं A P I and webhooks का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करूँगा, ठीक है। A P I and webhooks के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद जो है नीचे मुझे ये मिल जाएगा टोकन। कॉपी कर लूँगा, कॉपी की पे क्लिक करके और यहाँ पे आ जाऊँगा और पेस्ट कर दूँगा इसको। देन क्लिक करूँगा सेव पे तो मेरा कनेक्शन जो है वो सक्सेसफुली हो जाएगा। देन क्लिक करूँगा सेव एंड सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे तो यहाँ पे शो होने लगेगा waiting for response. Okay, means waiting for response का मीन्स है कि अब ये वेट कर रहा है कि कब Calendly के अंदर कोई न्यू इनवाइटी क्रिएट हो और ये उसका डेटा कैप्चर करे। तो चलिए क्या करते हैं, हम एक बार क्रॉस चेक कर लेते हैं। हम एक यूज़र बन के चलते हैं और वहाँ पे हम कोई अपॉइंटमेंट शेड्यूल करते हैं, देन आके चेक करेंगे Pabbly Connect के पास उसकी डिटेल्स कैप्चर होती हैं कि नहीं। तो ये आ गया मैं Calendly पे, है ना, ओपन कर लेता हूँ कोई भी पेज, कोई भी क्या मैंने एक ही पेज जो है क्रिएट किया है, है ना, पेमेंट पेज, पेमेंट पेज बोल रहा हूँ, सॉरी, बुकिंग पेज, ठीक है। आ, इसकी लिंक को कॉपी कर लेता हूँ मैं यहाँ से, ठीक है, कॉपी लिंक पे क्लिक करके एक न्यू टैब में ओपन कर लेता हूँ, ठीक है, है ना। सो अपॉइंटमेंट मैं लेता हूँ, आज कितनी तारीख है, नौ तारीख है, नौ अप्रैल है, तो मैं लेता हूँ ट्वेंटीथ ऑफ अप्रैल को और टेन ए एम का अपॉइंटमेंट कंफर्म कर देता हूँ। देन मान लीजिए मेरा नाम है गैरी मॉनरो और जो मेरा ईमेल एड्रेस है Gary Monroe six double seven at the rate Gmail dot com और जो मेरा फ़ोन नंबर eight two six nine three double six nine one three है, ठीक है। देन शेड्यूल इवेंट पर क्लिक कर दूंगा, सो इवेंट शेड्यूल हो जाएगा सक्सेसफुली। तो जैसा कि आप देख रहे हैं कंफर्म्ड हो गया। चल के चेक करते हैं Pabbly Connect के पास तुरंत डेटा कैप्चर हुआ है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। जैसा कि मैंने वहाँ पे नाम फिल किया था अपना, first name Gary, last name Monroe, email address वगैरह वगैरह, फ़ोन नंबर, सारी डिटेल्स वही है। ओके, तो मतलब कनेक्शन एकदम परफेक्टली वर्क कर रहा है Calendly और Pabbly Connect के बीच का। जब भी Calendly में कोई न्यू इनवाइटी क्रिएट होगा तो Pabbly Connect उसका डेटा कैप्चर कर लेगा। अब मैं Pabbly Connect को ऑर्डर देता हूँ कि आपके पास जैसे ही डेटा आए तो आप उस डेटा की हेल्प से कॉन्टैक्ट क्रिएट कर दीजिए मेरे Sendinblue में। तो ऐसा ऑर्डर देने के लिए मुझे क्या प्रोसेस करनी होगी, सेकंड एप्लीकेशन में आके चूज़ कर लेना होगा Sendinblue को। ओके, सर्च किया Sendinblue को और चूज़ कर लिया, सिंपल। देन एक्शन इवेंट में चूज़ करना होगा क्रिएट अ कॉन्टैक्ट को। ओके, कनेक्ट पे क्लिक करके कनेक्शन बनाना होगा, ऐड न्यू कनेक्शन पे क्लिक करना होगा। देन यहाँ हमें चाहिए एपीआई की। सो एपीआई की कहाँ मिलेगी, एपीआई की के लिए हमें क्या करना होगा, log in to your Sendinblue account, click on your user name on the top of the right right area and select S M T P and A P I. From the drop down menu you will find the A P I keys. ठीक है, चलना होगा हमें हमारे Sendinblue के अकाउंट पे। तो ये मेरा Sendinblue के अकाउंट का डैशबोर्ड, प्रोफाइल आइकन पे क्लिक किया, देन यहाँ पे ऑप्शन है S M T P and A P I का, क्लिक किया S M T P and A P I पे, ठीक है। देन यहाँ पे ए पी आई कीज़ मिल गई हमें, ये पांच ए पी आई कीज़ हैं, ठीक है। एक और ए पी आई की क्रिएट कर सकते हैं हम, क्लिक करता हूँ create a new A P I की पे, नेम दे देता हूँ ए पी आई की को मैं नाम दे देता हूँ Calendly ओके Calendly नाम दे दिया मैंने, है ना। आप जो नाम देना चाहें वो नाम दे सकते हैं। ये मिल गई एपीआई की, कॉपी कर लेता हूँ इसको, ठीक है, है ना। कॉपी, चलता हूँ Pabbly Connect पे और आ जाता हूँ और यहाँ पे कर देता हूँ पेस्ट, सिंपल। एंड क्लिक करता हूँ सेव पे, तो मेरा Sendinblue से कनेक्शन जो है सक्सेसफुली हो जाएगा। जैसा कि आप देख रहे हैं मेरा Sendinblue कनेक्टेड है Pabbly Connect से। सिलेक्ट लिस्ट आईडी, यहाँ से आप लिस्ट आईडी जो है सिलेक्ट कर सकते हैं, है ना। आ, मैं सबसे पहले तो डैशबोर्ड पे आ जाता हूँ अपने Sendinblue के, है ना। ओके ओके, कॉन्टैक्ट्स की लिस्ट को ओपन कर लेता हूँ अब सबसे पहले, ठीक है। सो यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं कई सारी लिस्ट आईडी है मेरे पास, data one zero one, data in, Elementor list, form stack leads वगैरह वगैरह, ओके, है ना। सो कई सारी लिस्ट आईडीज़ हैं, यही सब यहाँ पे शो हो रही हैं। तो यहाँ पे से मैं किसी के अंदर भी ऐड कर सकता हूँ डेटा, कोई प्रॉब्लम नहीं है उसके अंदर, ओके। सो मैं यहाँ डेटा वन हंड्रेड वन वाली जो लिस्ट आईडी है इसमें ऐड करना चाहता हूँ, जितने भी लोग Calendly से आ रहे हैं उन लोगों को, okay. Update enable status, black listed email, S M S black listed, इन सबको आप ट्रू कर सकते हैं, मैंने फॉल्स करके रखा है। न्यू ईमेल, ओके। सो अब मुझे यहाँ पे ईमेल ऐड करना है, जिसको भी मैं एज अ कॉन्टैक्ट क्रिएट कर रहा हूँ अपने Sendinblue में उसका। सो ईमेल कहाँ से मिलेगा? यहाँ से मिलेगा, जो Calendly से डेटा मिला है, ये ईमेल मुझे ऐड करना है यहाँ पे। सो ऐसा करने के लिए मुझे एक टेक्निक का यूज़ करना होगा जिसको हम कहते हैं मैपिंग। मैपिंग के अंदर हम ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा हमारी एक्शन एप्लीकेशन में सेलेक्ट करके ऐड कर सकते हैं, है ना, वो भी बहुत ही ईजिली। कैसे कर सकते हैं? ब्लैंक फील्ड पे क्लिक करोगे तो नीचे ऑप्शन आएगा ट्रिगर एप्लीकेशन का, क्लिक किया ट्रिगर एप्लीकेशन पे तो सारा डेटा ओपन हो गया। नीचे स्क्रॉल किया, न्यू ईमेल, ईमेल फाइंड किया, है ना, ईमेल कहाँ है, ये रहा ईमेल, क्लिक करके ऐड कर दिया, सिंपल। इसी को मैपिंग कहते हैं, कोई रॉकेट साइंस नहीं है। और मैप करना बहुत ज़रूरी है, अगर आप चीज़ों को मैप नहीं करेंगे तो चीज़ें ऑटोमेटिकली अपडेट नहीं होंगी चेंज होके। इसी तरह से फर्स्ट नेम भी मैप कर देते हैं हम, first name, first name, first name, first name ये रहा गैरी, ओके। इसी तरह से लास्ट नेम भी मैप कर देते हैं, last name, last name, last name, last name, last name, ये रहा Monroe, okay. S M S phone number भी यहाँ पे मैप कर देते हैं। नीचे स्क्रॉल किया, स्क्रॉल किया, स्क्रॉल किया, phone number, phone number, phone number कहाँ है, ओके, फ़ोन नंबर कहाँ चला गया, फ़ोन नंबर सर्च कर लेते हैं एक बार हम, है ना। फ़ोन नंबर ये रहा, ठीक है, फ़ोन नंबर ये रहा हमारे पास, इसको भी मैप कर दिया, simple. Then country, enter the country, okay. So country हमारी इंडिया है, है ना, इंडिया मैप नहीं कर सकते, सो यहाँ पे हम मैनुअली लिख देते हैं इंडिया, ठीक है। देन क्लिक करेंगे save and send test request पे, तो एक जो है कॉन्टैक्ट क्रिएट हो जाएगा हमारे Sendinblue के अंदर। जैसा कि आप देख रहे हैं 167 आईडी आ गई है यहाँ पे, मतलब यहाँ पे कॉन्टैक्ट क्रिएट हो गया है। एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं हम कॉन्टैक्ट लिस्ट को, देन चल के चेक करेंगे कोई गैरी मॉनरो के नाम से कॉन्टैक्ट क्रिएट हुआ है कि नहीं। सो यस, यहाँ पे 31 हो गई है लिस्ट, और ये जैसा कि आप देख रहे हैं सबसे ऊपर गैरी जिनका फर्स्ट नेम है, लास्ट नेम मोनरो है, जिनका फ़ोन नंबर ये है और जिनका ईमेल एड्रेस है Gary Monroe six double seven at the rate Gmail dot com, वो एज अ कॉन्टैक्ट क्रिएट हो गए हैं हमारे Sendinblue के अंदर। तो इनकी प्रेजेंस बता रही है कि हमने हमारा automation सेट कर दिया, जस्ट सेव पे क्लिक करना है और अब हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, सारा काम सॉफ्टवेयर करेगा। क्या करेगा सॉफ्टवेयर? अब जब भी Calendly के अंदर कोई न्यू इन्वाइटी क्रिएट होगा तो ऑटोमेटिकली वो उस इन्वाइटी को एज अ कॉन्टैक्ट क्रिएट कर देगा अपने अकाउंट के अंदर, Sendinblue के अकाउंट के अंदर। <clears throat> आपके इन्वॉल्वमेंट की एक परसेंट भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सारा काम ऑटोमेटिकली होगा जब तक ये वर्कफ्लो ऑन है। ना सिर्फ इन एप्लीकेशंस को Pabbly Connect की हेल्प से आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को इंटीग्रेट कर सकते हो, ऑटोमेट कर सकते हो, वो भी बिना किसी परेशानी के। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ कि इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का, आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी ये सेम वर्कफ्लो अपने अकाउंट में यूज़ कर पाओगे, वो भी एकदम फ्री में।
इस वीडियो से रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस होते हैं, आपके क्वेरीज होती हैं, या फिर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, मेरी टीम से बात करना चाहते हैं, तो आप हमसे अपनी क्वेरीज पूछ सकते हैं यहाँ दी गई लिंक पर। और आपको अगर Pabbly Connect की प्राइसिंग जाननी है तो वो आपको ये दी गई लिंक पर मिल जाएगी। और जाते जाते एक बात बता दूं कि हमारा वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप हमारी वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। थैंक्स.